एवरीवन, नमस्कार, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Sandhya computer classes पे। आज आप सभी के लिए जो टॉपिक है कंप्यूटर मेमोरी ग्राम विकास अधिकारी परीक्षा 2021 कंप्यूटर ए टू जेड। मेरे फ्रेंड्स बहुत ही इंपॉर्टेंट सीरीज़ है जो आप सभी के लिए आ, हर रात जो है आपकी 9 बजे वाली सीरीज़ में कंप्यूटर के अति महत्वपूर्ण प्रश्न आप सभी के समक्ष पेश किए जाते हैं संध्या परिवार की ओर से। मेरे फ्रेंड्स अभी भी आप अगर इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर अवश्य कीजिएगा। फ्रेंड्स देखिएगा काफ़ी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आज का जो अपना टॉपिक है कंप्यूटर मेमोरी जो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है आप सभी के लिए। देखिएगा फ्रेंड्स बढ़ते हैं सबसे पहले क्वेश्चन की ओर कि निम्न में से कौन सी मेमोरी प्रति सेकंड कई बार रिफ्रेश होती है। मेरे फ्रेंड्स अच्छा क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन है जो बार बार है जो आपकी प्रतियोगिता परीक्षा में पूछा जाने वाला क्वेश्चन है। अब देखिएगा क्वेश्चन काफ़ी इजी है, जो रेगुलर जुड़े हुए हैं उन सभी को आसानी से आना चाहिए ये क्वेश्चन कि निम्न में से ऐसी कौन सी मेमोरी है जिसको प्रति सेकंड रिफ्रेश करने की आवश्यकता होती है। तो मेरे फ्रेंड्स आप सभी के सामने ऑप्शन है dynamic RAM, static RAM, SD RAM और सेकेंडरी मेमोरी। तो इस क्वेश्चन का तो आपका जो राइट आंसर है वो क्या हो जाएगा, डायनामिक रैम हो जाएगा। आप भी अपनी ओर से क्या करेंगे, सभी के सभी क्वेश्चन को कमेंट में लिखेंगे ताकि आपको भी अपनी तैयारी परखने का एक मौका मिले कि भाई एग्ज़ाम के अब मात्र हैं जो आपके कुछ एक दिन रहे हैं और आपकी तैयारी कैसी है, ताकि आप सभी को पता चले कि आपको अभी भी कितना एफर्ट लगाने की ज़रूरत है। तो मेरे फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का जो आपका राइट आंसर है डायनामिक रैम हो जाएगा। अब करते हैं इस क्वेश्चन का थोड़ा सा विश्लेषण कि आपकी जो डायनामिक रैंडम एक्सेस मेमोरी होती है एक ऐसी मेमोरी होती है जिसको मेरे फ्रेंड्स बार बार रिफ्रेश करने की आवश्यकता होती है। यानी कि जो आपकी रैम ही है, रैम के ये पार्ट्स होते हैं, रैम के ही भाग है कि डायनामिक है, स्टैटिक है या फिर एस टी रैम है, कैसी है, ये सारे के सारे रैम के ही पार्ट्स होते हैं। उसके बाद में अगर स्टैटिक रैम की मेरे फ्रेंड्स अगर बात करते हैं तो स्टैटिक रैम को बार बार रिफ्रेश करने की आवश्यकता नहीं होती, यानी कि ये क्या होती है कि स्थायी मेमोरी होती है। जबकि उसके एक अलावा अपन बात करते हैं एस डी रैम यानी synchronous dynamic random access memory, और इस रैम को डायनामिक रैम की तुलना में कम रिफ्रेश करने की आवश्यकता होती है। तो मेरे फ्रेंड्स ये था इस क्वेश्चन का विश्लेषण और सारे के सारे जो बिंदु है आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आप सभी लोग क्या करेंगे, इसको नोट करने की कोशिश करेंगे। मेरे फ्रेंड्स जो सब आपका है सेकंड क्वेश्चन कि निम्न में से वॉलेटाइल प्रकार की मेमोरी है। अच्छा क्वेश्चन है ये भी आप सभी के लिए। सबसे पहले इस क्वेश्चन को समझना है कि आखिरकार ये वॉलेटाइल होता क्या है। तो मेरे फ्रेंड्स आपकी जो मेमोरी होती है दो तरीके की होती है, एक तो होती है वॉलेटाइल और एक होती है नॉन वॉलेटाइल। अब जो आपकी वॉलेटाइल मेमोरी होती है, ऐसी मेमोरी जो क्या करती है, लाइट जाने के बाद में अपने साथ में जो सिग्नल होता है यानी कि जो अपना डेटा होता है उसको मेरे फ्रेंड्स क्या है, जैसे लाइट गई तो इनके अंदर जो भी डेटा था वो भी लाइट के साथ चला गया, यानी कि लाइट के साथ साथ अपने डेटा को खो देने वाली मेमोरी कौन सी होगी, आपकी वॉलेटाइल मेमोरी होगी। आ, तो आप सभी ने नाम सुना होगा रैम, और रैम कैसी होती है आपकी अस्थायी प्रकृति की, वॉलेटाइल प्रकृति की, प्राकृतिक रूप से अपघटित मेमोरी आपकी कौन सी होती है, रैम होती है। रैम का पूरा नाम रैंडम एक्सेस मेमोरी होता है। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है आपका क्या हो जाएगा, रैम हो जाएगा। करते हैं इस क्वेश्चन का विश्लेषण कि जो आपकी रैम होती है एक वॉलेटाइल मेमोरी का उदाहरण होता है, और रैम में लाइट जाने के बाद डेटा स्थायी रूप से सेव नहीं रहता है, और इसी कारण मेरे फ्रेंड्स है तो इस मेमोरी को क्या बोला जाता है, वॉलेटाइल मेमोरी बोला जाता है। तो ये भी अच्छा क्वेश्चन था आप सभी के लिए और पूछा जाने वाला क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन आप सभी के लिए कि निम्न में से कौन सी मेमोरी के डेटा को बिजली के सिग्नल के द्वारा मिटाया जा सकता है। तो मेरे फ्रेंड्स अच्छा क्वेश्चन है आप सभी के लिए, और आप जो सेशन से लेट जुड़ रहे हैं उन सभी का भी एक बार फिर से तह दिल, तहे दिल से स्वागत। मेरे फ्रेंड्स संध्या परिवार आप सभी के उज्जवल भविष्य की कामना करता है, और इस बार जो हमारा टारगेट है कि वीडियो एग्जाम में 30 में से 30 अंक दिलाने की पूरी की पूरी कोशिश रहेगी। मेरे फ्रेंड्स जो स्टूडेंट कांस्टेबल एग्जाम के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं वो सभी भी इस सेशन के साथ में जुड़ जाइएगा, क्योंकि आप सभी के लिए भी ये सेशन है जो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। एक बार जैसे ही वीडियो का एग्जाम हो जाता है, कांस्टेबल के लिए मैं थ्योरी क्लास और वीडियो के लिए भी अभी एक दो दिन में थ्योरी क्लास बहुत ही जल्द मेरे फ्रेंड्स स्टार्ट करने वाला हूँ। थोड़ा समय का क्या होता है कि मैनेजमेंट नहीं हो पा रहा है, तो जैसे ही समय मिलता है तो आप सभी के लिए थ्योरी क्लास भी आपके एग्जाम से पहले पूरी करवाने की पूरी की पूरी कोशिश रहेगी। तो अभी तक भी आप अगर इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर अवश्य कीजिएगा। ये जो वीडियो है सभी विद्यार्थियों तक पहुंचना चाहिए ताकि सभी अपनी तैयारी को एक मजबूत दार दे सके। आ, ये जो क्वेश्चन है कि कौन सी मेमोरी बिजली के सिग्नल के साथ में आ, क्या करती है, डेटा को मिटा देती है। देखिएगा यहाँ से जो है सारी के सारी ये रोम के पार्ट्स बता रखे हैं कि पी रोम है, ई पी रोम है, ई ई पी रोम है। अब देखिएगा यहाँ से जो आपको याद रखना है कि भाई बिजली के सिग्नल के जब भी नाम आए तो आप क्या याद रखोगे, electric erasable programmable read and only memory. अब देखिएगा कभी कभार क्या होता है कि इन सभी के सीधे के सीधे पूरे पूरे नाम पूछे जाते हैं। अगर पूरा नाम पूछा जाता है तो पी रोम का आप क्या बताओगे, प्रोग्रामेबल रीड ओनली मेमोरी। और आपका जो ई पी रोम होता है, ई पी रोम का मीन्स होता है erasable programmable read only memory. इस ई ई पी रोम का मीन्स होता है electric erasable programmable read only memory. और आपकी जो फ्लैश मेमोरी होती है, ये मेरे फ्रेंड्स जो आपके यहाँ सेकेंडरी मेमोरी होती है, पेन ड्राइव जो होता है उसी को क्या बोला जाता है, फ्लैश मेमोरी भी उसका नाम दिया जाता है।
इस क्वेश्चन का थोड़ा सा विश्लेषण कि ई ई पी रोम का जो पूरा नाम है क्या है आपका, electric erasable programmable read only memory. और इस मेमोरी के डेटा को बिजली के सिग्नल के द्वारा क्या किया जा सकता है, मिटाया जा सकता है। मेरे फ्रेंड्स ये जो है आपकी ये जो ई पी रोम है, केवल ई पी रोम, इसमें क्या होता है कि आपकी जो ई पी रोम है अगर इसको आप यूवी किरणों के सामने रखोगे तो इसके अंदर क्या होगा, जो भी डेटा होगा वो मिट जाएगा। जबकि जो पी रोम है, पी रोम में एक बार डेटा को डालने के बाद में आप इसमें संशोधन नहीं कर सकते हैं। तो ये भी अच्छा है। क्वेश्चन सारे के सारे काफ़ी इंपॉर्टेंट आए आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। अगला क्वेश्चन आप सभी के स्क्रीन पे कि 1024 बाइट बराबर होता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है मेरे फ्रेंड्स कि 1024 बाइट किसके बराबर होता है, तो आप सभी को पता होना चाहिए कि भाई 1024 बाइट जो आपका होता है किसके बराबर होता है, किलो बाइट के बराबर होता है। अगर आपसे पूछता है कि 1024 के बी यानी कि किलो बाइट किसके बराबर है, तो आप क्या बोलोगे, एक एम बी के बराबर। और आपकी 1024 एम बी जो होती है किसके बराबर होती है, एक जी बी यानी कि एक गीगाबाइट के बराबर। और आपके जो चार जो बिट्स होते हैं, चार बिट्स के समूह मेरे फ्रेंड्स क्या कहलाता है आपका, निबल कहलाता है। तो ये सारे के सारे क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। करते हैं इस क्वेश्चन का विश्लेषण कि देखिएगा कि 1024 बाइट बराबर आपका क्या है, एक किलो बाइट है, 1024 किलो बाइट एक मेगाबाइट और 1024 मेगाबाइट बराबर एक गीगाबाइट होता है। गीगा के बाद में टेराबाइट आता है, फिर पेंटाबाइट आता है। ये सारे के सारे आप सभी को पता होना चाहिए। अगला क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पे कि सीडी का पूरा नाम क्या होता है। मेरे फ्रेंड्स अच्छा क्वेश्चन है आप सभी के लिए। और जो आपके सीडी का पूरा नाम होता है मेरे फ्रेंड्स क्या होता है, और कॉम्पैक्ट डिस्क होता है। क्या होता है, compact disc. Option number C है तो आपका यहाँ से बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाता है। इस क्वेश्चन का विश्लेषण कि जो आपकी सीडी यानी कि कॉम्पैक्ट डिस्क क्या होती है, एक ऑप्टिकल प्रकार की सेकेंडरी मेमोरी होती है। यानी कि मेरे फ्रेंड्स इस मेमोरी के अंदर आप जब भी देखोगे तो आपको फाइबर का पार्ट इसके अंदर दिखेगा। अगला जो है कि सी डी आर मेरे फ्रेंड्स क्या होता है कि कॉम्पैक्ट डिस्क रिकॉर्डेबल होता है, यानी कि एक ऐसी मेमोरी जिसके अंदर डेटा को केवल एक बार ही रिकॉर्ड किया जा सकता है और बार बार पढ़ा जा सकता है। अगला जो है सी डी आर डब्ल्यू यानी कि कॉम्पैक्ट डिस्क रीराइटेबल। इसमें मेरे फ्रेंड्स क्या होता है कि आप डेटा को बार बार मिटा के लिखा लिख सकते हो, यानी कि डेटा को बार बार रिकॉर्ड किया जा सकता है। तो इस सभी के बारे में आप अच्छे से ध्यान रखोगे ताकि अगर इनके अकॉर्डिंग भी अगर थोड़ा सिमिलर क्वेश्चन भी आता है तो आपका क्वेश्चन है जो यहाँ से गलत नहीं होना चाहिए। अगला क्वेश्चन के निम्न में से किसे फ्लैश मेमोरी के नाम से भी जाना जाता है, और ये क्वेश्चन मैंने अभी आप सभी को बताया था कि फ्लैश मेमोरी और किसका अन्य नाम हो सकता है, पेन ड्राइव का अन्य नाम हो सकता है। तो पेन ड्राइव जो होती है मेरे फ्रेंड्स आपकी कैसी होती है, पोर्टेबल प्रकार की सेकेंडरी मेमोरी होती है। कैसी होती है, पोर्टेबल प्रकार की सेकेंडरी मेमोरी होती है। और इसको जिस पोर्ट में डाला जाता है उस पोर्ट का नाम क्या होता है, यूएसबी पोर्ट। और यूएसबी।
का भी क्या होता है, कभी कभार पूरा नाम पूछा जाता है, तो आप क्या बताओगे, universal, universal serial, universal serial bus इसका पूरा नाम होता है। इस क्वेश्चन का विश्लेषण भी देख लेते हैं कि आपकी जो फ्लैश मेमोरी है, फ्लैश मेमोरी किसको बोला जाता है, पेन ड्राइव को बोला जाता है। किसको बोला जाता है मेरे फ्रेंड्स, पेन ड्राइव को। और यहाँ से जो आपको दिख रहा है एक डब्ल्यू ओ आर एम, इसका पूरा नाम क्या होता है, राइट वंस रीड मनी होता है। एस डी कार्ड का पूरा नाम क्या होता है, सिक्योर डिजिटल कार्ड। अगर इनके संबंधित, संबंधित भी अगर क्वेश्चन पूछा जाता है तो आपका क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए। एक मेरे फ्रेंड्स जो आपको यहाँ पे दिख रहा है राइट वंस रीड मनी, एक ऐसी मेमोरी जिसके अंदर डेटा को केवल एक बार ही रिकॉर्ड किया जा सकता है। तो ये सारे के सारे मेरे फ्रेंड्स काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जो स्टूडेंट सेशन से लेट जुड़ रहे हैं उन सभी का भी एक बार संध्या परिवार एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता है और आपके उज्जवल भविष्य की कामना करता है कि इस बार जो है वीडियो के एग्जाम में आपके बहुत ही अच्छे मार्क्स आने वाले हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन की लोकल हार्ड डिस्क से वेबसाइट सर्वर पर कंटेंट ले जाना आपका क्या कहलाता है। तो मेरे फ्रेंड्स अच्छा क्वेश्चन, लोकल जो आपकी हार्ड डिस्क होती है, अगर आप क्या करते हो वहाँ से अगर आप वेबसाइट पे कोई भी आपका कंटेंट ले जाते हैं तो जाहिर सी बात है कि आप ऐसे भी समझ सकते हो कि आपके मोबाइल से या आपके कंप्यूटर से अगर आप वेबसाइट पे कोई भी कंटेंट ले जा रहे हैं तो वो आपका क्या कहलाएगा, अपलोडिंग ही कहलाएगा। क्या कहलाएगा, अपलोडिंग कहलाएगा। इस क्वेश्चन का थोड़ा सा विश्लेषण कि जो लोकल हार्ड डिस्क से क्या होता है, डेटा को कहाँ ले जाना, वेबसाइट सर्वर पर कंटेंट को ले जाना आपका क्या कहलाता है, अपलोडिंग। तो ये कि ये बात यहाँ पे बोली गई है। अगला क्वेश्चन आप सभी के समक्ष आपकी स्क्रीन पे काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप सभी के लिए कि रोम का पूरा नाम क्या होता है। मेरे फ्रेंड्स ये जो आपको रोम नाम दिख रहा है, रोम क्या होती है, एक प्राइमरी मेमोरी होती है जो कि अस्थिर प्रकृति की होती है। इसको वॉलेटाइल मेमोरी भी बोला जाता है। इसके अंदर डेटा अगर आप रखते हो उसके बाद में अगर लाइट जाती है तो लाइट जाने के बाद जब अगर आपने डेटा को सेव नहीं किया है तो सॉरी यहाँ पे जो रोम का रोम का क्वेश्चन पूछा है मेरे फ्रेंड, सॉरी देखिएगा जो आपका रोम है, रोम का पूरा नाम क्या होता है, रीड ओनली मेमोरी होता है। क्या होता है, रीड ओनली मेमोरी होता है। और आपका जो रीड ओनली मेमोरी है ये मेरे फ्रेंड्स प्राइमरी मेमोरी तो है, है ना, थोड़ी सी मिस्टेक हो गई है, मैंने जो बोला आपको रैम का बोल दिया है। प्राइमरी मेमोरी तो होती है लेकिन प्राइमरी में आपकी कैसी होती है, नॉन वॉलेटाइल होती है। कैसी मेमोरी होती है, नॉन वॉलेटाइल होती है। और इसके अंदर जो भी आप डेटा रखोगे वो क्या होगा, यानी कि जैसे आप आपका जब तक डेटा सेव नहीं था किसमें आपका रैम के अंदर, और जैसे आपने कंट्रोल प्लस एस किया यानी कि आपका डेटा किसमें आया, रोम में, और रोम के अंदर जो भी आपका डेटा होता है उसको आप कभी भी चेंज नहीं कर सकते क्योंकि रोम में जो डेटा होता है उसको आप कभी भी परिवर्तित नहीं कर सकते। इसका जो पूरा नाम आपका क्या है, रीड ओनली मेमोरी, यानी कि ऑप्शन नंबर सी जो है आपका यहाँ से बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाता है। इस क्वेश्चन का विश्लेषण कि आपका जो रोम होता है, रोम का पूरा नाम क्या है, रीड ओनली मेमोरी, और ये क्या होती है, एक नॉन वोलेटाइल मेमोरी होती है। ये कंप्यूटर तथा अन्य इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस से डेटा को स्टोर करने का परमानेंट माध्यम होता है। अब इसके बाद में जो है कि आपका जो रोम है, रोम केवल रीडेबल होता है, यानी कि मेरे फ्रेंड्स वही है कि इसके अंदर डेटा को डालने के बाद में डेटा वापस चेंज नहीं होता है। और रोम के प्रकार आपके कौन कौन से, पी रोम है, ई पी रोम है और ई ई पी रोम है। पी रोम का पूरा नाम प्रोग्रामेबल रीड ओनली मेमोरी, जिसमें डेटा को एक बार रिकॉर्ड किया जा सकता है, बदला नहीं जा सकता है डेटा को। और आपका जो है ई पी रोम, ई पी रोम का मीन्स होता है इलेक्ट्रॉनिक सॉरी मेरे friends erasable programmable read only memory, और इसमें है जो यूवी किरणों के द्वारा डेटा को मिटाया जा सकता है। और एक आपको यहाँ पे ये जो दिख रहा है ई ई पी रोम, ये इसका मीन्स होता है electric erasable programmable read only memory. इसको विद्युत के सिग्नल के द्वारा इसके अंदर जो भी डेटा है इसको मिटाया जा सकता है। अगला क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पे कि ब्लू रे डिस्क की भंडारण क्षमता कितनी होती है। मेरे फ्रेंड्स अच्छा क्वेश्चन है और आज के इस जो है सेशन का ये जो नौवां क्वेश्चन है और सेशन से जो लेट जोड़ रहे हैं उन सभी का एक बार फिर से संध्या कंप्यूटर तहे दिल से स्वागत करता है। मेरे फ्रेंड्स आप सभी के उज्जवल भविष्य की कामनाएं और आप सभी के हैं जो परसेंटेज काफ़ी अच्छे बने, बस यही भगवान से कामना है। मेरे फ्रेंड्स ब्लू रे डिस्क एक प्रकार की जो है आपकी जो लेयर वाली डिस्क होती है, यानी कि इसमें बहुत सारी लेयर होती है, सिंगल लेयर भी होती है, डबल लेयर भी होती है। तो जो आपकी है जो ये ब्लू रे डिस्क, ये क्या है कि आपके जो भविष्य में ये डीवीडी का रूप ले सकती है। किसका रूप ले सकती है? एक डीवीडी की तरह। ये भी एक ऑप्टिकल डिस्क का ही उदाहरण होती है। मेरे फ्रेंड्स ये जो आपके ब्लू रे डिस्क होती है इसकी जो स्टोरेज कैपेसिटी 50 से पाँच सौ जी बी तक हो सकती है। अब कहीं कभी कब, कभी कभार आपने क्या देखा होगा कि कुछ स्टूडेंट है जो इसको 50 जी बी भी कमेंट करते हैं, तो उन सभी की जानकारी के लिए बता दूं कि आपकी जो सिंगल लेयर जो होती है, सिंगल लेयर जो ब्लू रे डिस्क होती है यानी एक परत वाली, वो प, उनकी जो न्यूनतम होती है आपकी स्टोरेज कैपेसिटी वो 25 जीबी की होती है, और जबकि जो है आपके डबल लेयर होती है उनकी 50 जीबी से स्टार्ट होती है। तो ये माइनर सा है, इनके बारे में आप सभी लोग थोड़ा सा पता रख सकते हो। देखिएगा कि ब्लू रे डिस्क ये भविष्य में क्या है कि डीवीडी का रूप ले सकती है, यानी कि डिजिटल वीडियो डिस्क या डिजिटल वर्सेटाइल डिस्क इसका पूरा नाम होता है, और ये जगह ले सकती है। और इसकी जो स्टोरेज कैपेसिटी होती है वो कितनी होती है, पचास से पाँच सौ जी बी तक हो सकती है। मेरे फ्रेंड इसकी है जो स्टोरेज कैपेसिटी हाई होने के कारण इसको जब रिकॉर्ड करने के लिए लेज़र बीम का उपयोग किया जाता है, तो ये भी आप याद रखेंगे।
अगला जो क्वेश्चन और आज का सबसे अंतिम क्वेश्चन आप सभी की स्लाइड पे कि डीवीडी का पूरा नाम क्या है। अच्छा क्वेश्चन है, डीवीडी का पूरा नाम। और डीवीडी का पूरा नाम एक तो क्या होता है, डिजिटल वीडियो डिस्क भी होता है और डिजिटल वर्सेटाइल डिस्क भी होता है, यानी कि ए व बी दोनों यहाँ से आपका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। इस क्वेश्चन का विश्लेषण देख लेते हैं कि डीवीडी यानी कि डिजिटल वीडियो डिस्क या वर्सेटाइल डिस्क, यह एक ऑप्टिकल प्रकार की क्या होती है, सेकेंडरी मेमोरी होती है। और यहाँ पे जो लिखा है डीवीडी आर, इसमें क्या होता है कि डेटा को केवल एक बार ही रिकॉर्ड किया जा सकता है। और आपके सामने जो दिख रहा है डीवीडी आर डब्ल्यू यानी कि डिजिटल वीडियो डिस्क रीराइटेबल, इसमें डेटा को बार बार लिखा जा सकता है। तो ये थे मेरे फ्रेंड्स आपकी मेमोरी से जुड़े टॉप मोस्ट दस क्वेश्चन और आई होप आपको ये वीडियो बहुत ही पसंद आया होगा। मेरे फ्रेंड्स अगर वीडियो को पसंद किया है तो चैनल को सब्सक्राइब और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर अवश्य कीजिएगा। मेरे फ्रेंड्स जो भी हैं vdo exam के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं, आप सभी के लिए जो है संध्या कंप्यूटर की टीम काफ़ी जो है अच्छा काम कर रही है, जिससे आप सभी के हैं जो कंप्यूटर सब्जेक्ट के अंदर तीस में से तीस मार्क्स पूरे मिल सके। तो मेरे फ्रेंड जब हम आप लोगों के लिए इतना कर रहे हैं तो आपका भी एक फ़र्ज बनता है कि आप इस सेशन को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर अवश्य करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करिएगा। तो मेरे फ्रेंड्स अभी के लिए इतना ही, मिलेंगे कल एक नए वीडियो के साथ और बहुत ही जल्द आप सभी के समक्ष है जो vdo exam के लिए आ, आपकी थ्योरी क्लास लगाई जाएगी। तो अभी के लिए इतना ही, मिलेंगे कल एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, जय भारत।